भीलवाड़ा शहर के रामधाम में गोपाष्टमी पर्व पर गौ माता के लिए छप्पन भोग का आयोजन किया गया, जहाँ फल फ्रूट विभिन्न तरह की लापसी का भोग नंद गोपाल को लगाया गया। उसके पश्चात गौशाला में गौ माता को लापसी फल फूल खिलाए गए और गोसेवक गोविंद सिंह सोडाणी ने कहा कि ये गोपाष्टमी महोत्सव का कार्यक्रम पहली बार भीलवाड़ा में आयोजित किया गया, जिसमें कई सामाजिक संगठनों और गोसेवकों का सहयोग रहा।
आज हमें बड़ा गर्व का अनुभव हो रहा है कि चार भुजा मित्र मंडल के हमारे सभी साथियों के द्वारा आज जो गोपाष्टमी के पर्व पर रामधाम में एक विशेष आयोजन रखा गया है, जो कि गौ माता के लिए छप्पन भोग लगाया गया है। हमें बड़े हर्ष का अनुभव हो रहा है कि हमें आज ये देखने को मिला। मुझे लगता है कि राजस्थान में पहली बार छप्पन भोग गोपाष्टमी पर गायों के लिए लगाया गया है। इसके लिए मैं सभी जिन व्यक्तियों ने, जिन संस्थाओं ने, जिन आम रामधाम रामायण मंडल के जितने ट्रस्टों ने जो सहयोग दिया है, उनके लिए सबके लिए साधुवाद, आभार और बहुत ही सुंदर आयोजन के लिए एक बार पुनः चार भुजा मित्र मंडल आपका आभार व्यक्त करता है। धन्यवाद। ओम प्रकाश काबरा।
बड़े हर्ष का विषय है कि आज रामधाम परसे के अंदर गौशाला में गोपाष्टमी का पर्व खूब ही धूमधाम से मनाया गया। भीलवाड़ा के हजारों भाई बहनों ने आकर के यहाँ पर गायों की पूजा की और छप्पन भोग का आयोजन किया गया और गायों के लिए सभी लोगों ने मिलकर के छप्पन भोग का आयोजन करके और गौ माता की पूजा करके अनेक प्रकार के पकवान, लड्डू, लापसी, अनेक प्रकार के काजू, बादाम, अनेक प्रकार के द्रव्यों से भगवान की पूजा करके गायों को यह सब प्रसाद खिलाया गया गया और सभी लोगों ने हर्ष उल्लास के साथ में गौ माता की पूजा करके और गौ माता की आरती की। और साथ ही में रामधाम के पुजारी जी श्री सुशील जी शुक्ला द्वारा भी भगवती गौ माता को खूब सजाया गया और खूब पूजा की गई। गौ माता की आज गोपाष्टमी होने के कारण गोपाष्टमी का पर्व द्वापर युग में भगवान कृष्ण जब से यशोदा माँ ने लकुटिया देकर के और भगवान को गोचारण, गो चराने के लिए भेजा, वो आज पवित्र दिन है। भगवान कृष्ण लाला छोटे से कृष्ण गौ माता को गोचारण करने के लिए जब जंगल में गए, उसी दिन से द्वापर युग से ही आज तक आज का दिन गोपाष्टमी का पर्व मनाया जा रहा है। गोपाष्टमी गौ माता की पूजा करने से अनेकों अनेकों और कितने करोड़ों अपने जन्मों का जन्म सुधरता है और अनेक पर्वों का फल प्राप्त होता है।
गौ माता की जय। विद्वान द्वारा जो है।
पंडित रमाकांत शर्मा एवं पुजारी सुशील शुक्ला।